हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत pkt educational update चैनल में। और स्टूडेंट्स, laptop के लिए इस साल काफ़ी इंतज़ार आप लोगों को करना पड़ रहा है, क्योंकि एमपी बोर्ड में जो laptop की राशि दी जाती रुपये पच्चीस हज़ार, वो एग्ज़ाम के रिजल्ट के बाद ही दे दी जाती थी, जुलाई तक सभी को मिल जाती थी। पर इस बार चूँकि हमारी जो सरकार है, मुख्यमंत्री जी हैं, वो चेंज हो गए और इसलिए काफ़ी देर भी लग गई। और बजट के बारे में मैंने पहले वीडियो में बताया था, जिसमें काफ़ी व्यूज़ भी आए हैं, वहीं पर मैंने क्लियर कर दिया था कि इस बार एमपी बोर्ड के पास बजट नहीं है प्रॉपर, कि वो सरकार के पास बजट नहीं है, माफ़ कीजिएगा, कि वो इस बारे में सोचे। परंतु लगातार प्रेशर बढ़ रहा है विद्यार्थियों का और पेरेंट्स का कि laptop की राशि का इस बार क्या हुआ। तो उसके मद्देनज़र स्टूडेंट्स अब फैसला लिया गया है कि laptop की राशि दी जाएगी और थोड़ा सा वेरिफिकेशन करना ज़रूरी हो गया। कई स्टूडेंट जो है वो laptop की राशि के लिए दो बार 12th के एग्ज़ाम दे देते हैं और फिर से वो इसलिए जो है वो लेने के लिए दूसरे सब्जेक्ट से भी भर देते हैं। तो उन सब का वेरिफिकेशन ज़रूरी है कि कोई दो बार तो नहीं ले रहा था, इस कारण भी लेट हुए। थोड़ा बजट का भी जो था यहाँ पर जो मुद्दा आ रहा था उसको भी यहाँ पर सॉल्व कर लिया गया है और अब हर ज़िले में डीओ ऑफिस से जो है वो लिस्ट बुलाना स्टार्ट कर दिए। तो हम यहाँ पर देखते हैं स्टूडेंट्स की जो लिस्ट है वो हमारी यहाँ पर देख सकते हैं आप कि जो न्यूज़ है वो अभी यहाँ पर आई है नर्मदापुरम से, और वो आप देख सकते हैं laptop देने के लिए मध्य प्रदेश बोर्ड ने मांगी जानकारी और ये आ, सभी जगह से ज़िले में जो है वो दी जा रही है। तो इस वर्ष बोर्ड परीक्षा में जो पिचहत्तर प्रतिशत अंक प्राप्त करने वाले मेधावी विद्यार्थी को laptop दिए जाएंगे। माध्यमिक शिक्षा मंडल मासिम ने जिला शिक्षा विभाग को सत्तर छात्र छात्राओं की एक सूची भेजी है। ये नर्मदापुरम की मैं न्यूज़ बता रहा हूँ, आज दैनिक भास्कर में आई है, क्योंकि इसके बीच में कई वीडियो आप लोगों ने देखे होंगे। मैं कभी भी फेक वीडियो यहाँ पर बनाता नहीं हूँ, जो रियल फेक न्यूज़ है वही आप लोगों को बताता हूँ, इसलिए चैनल से जुड़े रहिएगा। जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं किया वे सब्सक्राइब करके भी जरूर रखिएगा। तो विभाग ने इन बच्चों के बारे में जानकारी मांगी गई है कि उन्होंने प्रथम बार में परीक्षा पास की है या नहीं है। ये भी एक रूल है कि प्रथम बार में आपकी परीक्षा पास होना यहाँ पर ज़रूरी है, तभी आपको जो है वो laptop की राशि दी जाएगी। तो यहाँ परीक्षा प्रभारी आशुतोष भार्गव ने बताया कि जांच की जा रही है। ये वो बच्चे हैं जो दूसरे जिले के सातों ब्लॉकों के सत्तर बच्चों की सूची है। जिला शिक्षा विभाग ने स्कूलों से भेज दिया। इस सूची का वेरिफिकेशन प्राचार्य कर रहे हैं। जो बोर्ड से पढ़े हैं या नहीं, प्रथम बार में परीक्षा पास की या नहीं, इसका वेरिफिकेशन भी किया जा रहा है। तो सबसे पहली बात है कि उन्हीं छात्र छात्राओं को laptop की राशि मिलेगी जिन्होंने पहली बार में ही जो है वो परीक्षा पास की है, दूसरी बार में की उनको नहीं दी जाएगी और पिचहत्तर प्रतिशत पर ही laptop की राशि दी जाएगी। आज ये दैनिक भास्कर में आया है। तो एक उम्मीद स्टूडेंट फिर से जागी है कि laptop को लेकर जो अभी भ्रांतियां थी कि इस साल नहीं मिलेगा, उसमें अपडेट शुरू हो गई। अब देखना है कि कब इस पे फाइनल डिसीजन होता है, क्योंकि ये काम अभी भी बजट को लेकर पेंडिंग है। तो मैं बहुत जल्दी यदि इस बारे में खबर आती है, क्योंकि लिस्ट बुलाना शुरू हो गई है, तो कब मिलता है, किस तरह मिलता है और कब सरकार फाइनल फैसला लेती है, उस पर मैं लगातार अपडेट रखा हुआ हूँ। आप लोग चैनल से जुड़े रहिएगा ताकि प्रॉपर अपडेट आपको टाइम पर मिलती रहे। Thank you, thank you so much.